Good morning dear students, welcome back to my channel. Today I am going to start chapter 2, Going West. And going west means, uh, when some person travels to west, यानी जो अपनी कंट्री को छोड़कर वेस्ट की तरफ जा रहा है, ट्रैवल कर रहा है, तो उस पर ये कहानी बेस्ड है। कहानी को स्टार्ट करते हैं। And before starting it, this is my request to everyone, please subscribe my channel and press the bell icon and never miss an update from this channel. Okay, let's start. A long time ago, when all the grandfathers and grandmothers of today were little boys, it means a long time ago, बहुत टाइम पहले, जो आज के, अ, मतलब दादा दादी लोग हैं वो बहुत पहले क्या रहे होंगे, छोटे बच्चे और छोटी गर्ल्स रहे होंगे, और वेरी स्मॉल बेबीज़ और परहैप्स नॉट इवन बॉर्न, या तो बहुत छोटे बच्चे होंगे और या तो वो पैदा भी नहीं हुए होंगे। Pa and Ma and Mary and Laura and baby Clary left their little house in the big woods of Wisconsin. तो क्या बोलते हैं उस टाइम पे, पा एंड माँ यानी मम्मी पापा, मेरी और लॉरा और एक छोटा बच्चा बेबी क्लैरी, बेबी कैरी, ये सभी विनकॉन्सिन को छोड़कर जा रहे थे। विस्कॉन्सिन का एक वुड्स मतलब जंगल था, उसमें उनका घर था, उस घर को वो लोग छोड़ के जा रहे थे। They drove avo-, uh, drove away and left it lonely and empty in the clearing among the big trees, and they never saw that little house again. Drove away means they were going. Drove away कहने का मतलब सवारी करना, ठीक है, किसी चीज़ को चलाना। तो उस टाइम पे व्हीकल्स तो नहीं होंगे, तो एक बुलक कार्ट होगी, बैलगाड़ी या फिर, आ, तांगा वगैरह होगा, उसमें वो लोग उस घर को छोड़कर जा रहे थे। They were going to the Indian country, Indian country की ओर जा रहे थे। Pa said there were too many people in the big woods now, यानी वो लोग तो चले गए थे छोड़कर, बट फिर भी पा ने क्या कहा कि उन बड़े जंगलों में, बिग वुड्स में अब भी बहुत सारे लोग हैं। Quite often Laura heard the ringing thud of an axe which was not Pa's axe, or the echo of a shot that did not come from his gun. तो लॉरा सुनती थी, यानी कभी किसी के कुल्हाड़ी से पेड़ काटने की आवाज़ आती थी और किसी की गोली चलाने की आवाज़ आती थी, लेकिन पा तो उस फॉरेस्ट से चले आए थे, तो it, it means वहाँ पर और लोग थे और वो ऐसा काम करते थे।
The path that went by the little house had become a road. और उस छोटे घर से जो रास्ता निकल के जाता था वो अब एक रोड बन चुका था। Almost every day Laura and Mary would stop while playing and stare in surprise at a wagon slowly creaking by on the road. तो हर दिन लॉरा एंड मैरी देखती थीं, वो खेलना अपना छोड़ देती थीं, क्योंकि वो देखती थी एक रोड से क्रीकी, क्रीकिंग मतलब जैसे बैलगाड़ी के पहिए होते हैं, वैगन मीन्स बैलगाड़ी या तांगा, उसके पहिए ची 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 करते रहते हैं, ठीक है, ग्रीस ना होने की वजह से। तो उनको देखती थी जब कोई व्हीकल आता था, जैसे आजकल के बच्चे छतों पे चढ़ जाते हैं हेलीकॉप्टर देखने के लिए, that's, uh, just like that. Wild animals would not stay in a country where there, uh, there were so many people. Wild animals वहाँ नहीं रुकते हैं जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, यानी जहाँ बस्तियाँ होती हैं, गांव शहर होते हैं, वहाँ पर वाइल्ड एनिमल्स नहीं होते हैं। Pa did not like to stay either. तो पा भी ऐसी जगह पर स्टे नहीं करते थे, नहीं रुकना चाहते थे, मतलब भीड़ भाड़ वाली जगहों पर। He liked a country where the wild animals lived without being afraid. उन्हें ऐसी कंट्रीज पसंद थी, ऐसा, अ, जगह उनको अच्छी लगती थी जहाँ पर वाइल्ड एनिमल्स रहते थे और बिना डरे, इंसानों के बिना डरे। He liked to see the little fawns at their mothers looking at him from the shadowy woods. उसे क्या पसंद लगता था, अ, मतलब पा को, कि एक शैडो में, पेड़ की शैडो में बैठे हुए फॉन्स मतलब बच्चे, ठीक है, किसी जानवर के, लाइक शीप, गोट्स और जो जंगली हिरन होते हैं उनके बच्चे, वो अपनी माँ के साथ आने जाने वालों को देखते रहते हैं। And the fat lazy bears eating berries in the wild berry patches. या फिर जो बेयर्स होते हैं भालू, वो बेरी के जंगलों में बेरी खाते हुए हैं। तो वो चीज़ें देखना नरेटर को, अ, नरेटर के पा को अच्छा लगता था। Next page is in the long winter evenings he talked to Ma about the western country. यानी विंटर्स में इवनिंग के टाइम पे जो बात है नरेटर की, वो माँ से बात करते थे वेस्टर्न कंट्रीज़ के बारे में। एंड क्या बात करते थे? In the west the land was level and there were no trees. यानी वेस्ट में ज़मीन एकदम प्लेन होती थी और पेड़ नहीं होते थे। The grass grew thick and high, बहुत लंबी लंबी और मोटी घास होती थी।
There the wild animals wandered and fed as though they were in a pasture that stretched much farther than a man could see. और वहाँ पर जो वाइल्ड एनिमल्स थे उस घास के मैदान में, pasture means a grass land, जहाँ घास का मैदान होता है पैस्चर बोलते हैं। तो दूर दूर तक घास के मैदान फैलते होते हैं, जहाँ तक इंसान की नज़र जाती है वहाँ तक। तो उसमें आराम से वो जानवर घास खाते थे। And there were no settlers. Settlers मतलब रहने वाले कोई वहाँ मैदान में नहीं होते थे। ओनली इंडियंस लिव्ड देयर, सिर्फ इंडियन लोग वहाँ रहते थे। One day in the very last of the winter Pa said to Ma, तो एक दिन पा ने माँ से क्या कहा विंटर के लास्ट में, seeing you don't object I have decided to go see the west. तो उन्होंने क्या कहा कि हम, आ, मैंने डिसाइड किया है कि हम वेस्ट में जाएंगे घूमने के लिए, और तुम्हें कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं है, कोई एतराज़ तो नहीं है। I have I have had an offer for this place and we can sell it now for as much as we are ever likely to get. क्या बोलते हैं कि वहाँ जाने के लिए हमको एक ऑफ़र भी मिला है और इस घर को बेचने के लिए, और हम चाहें जितना पैसा इस घर के बदले मांग सकते हैं। Enough to give us a start in a new country, और हम एक न्यू कंट्री में जाकर अपनी लाइफ को स्टार्ट कर सकते हैं अच्छे से, पुराना घर बेच के नई कंट्रीज में चले जाएंगे। सो माँ ने क्या कहा, ओ Charles must we go now. कहते हैं चार्ल्स क्या अभी जाना है। The weather was so cold and the snug house was so comfortable. Students next page पे जो वर्ड आएगा सो के बाद वो आएगा कंफर्टेबल। तो माँ ने क्या कहा कि अभी जाके क्या करना है, बिकॉज अभी ठंड बहुत ज़्यादा है और हमारा जो छोटा सा घर है, स्नग हाउस मतलब एक छोटा सा बट कंफर्टेबल घर, तो वो अच्छा है, ठंड से हम बचे रहेंगे, तो अभी जाना क्यों है। तो आगे पा उसको बताएंगे कि मतलब क्यों जाना है, he will give a reason, वो हम नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड करेंगे पार्ट टू में। आज तक इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक करिए, कमेंट करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thanks for watching.